हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। आज हम कंप्लीट करेंगे हमारा American Revolution, और जिसने पार्ट वन नहीं देखा है, इसके पहले पार्ट वन कवर हो चुका है, जिसने पार्ट वन नहीं देखा है वो पार्ट वन को देखे। ये बेसिकली आज का जो सेकंड पार्ट है वो 1763 से स्टार्ट होगा और आज हम American Revolution को पूरा कंप्लीट करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि 1763 में जब यहाँ पर आप देखेंगे फ्रांस हार जाता है और कनाडा ब्रिटिश कॉलोनी बन जाती है, अब फ्रांस का डर नहीं रहता है, तो इसकी वजह से क्या होता है, जो कई सारे लॉ पहले बनाए गए थे वो नॉमिनल थे, अब उनको फोर्स में लाना शुरू कर दिया। साथ ही साथ कुछ नए लॉ लेकर आई ब्रिटिश गवर्नमेंट, जैसे कि पहला क्या था, पहला था आपका करेंसी एक्ट 1764। यहाँ पर क्या था, यहाँ पर जो करेंसी एक्ट या पेपर बिल है, ओके, उसको रेगुलेट करने के लिए, पेपर मनी को रेगुलेट करने के लिए करेंसी एक्ट 1764 लेकर आई। उसमें क्या था, इसके हिसाब से फॉरवर्ड कर दिया था कॉलोनीज को। अब यहाँ पर कह दिया गया था कि अब कोई भी जो पेमेंट होंगे वो फ्यूचर बिल पर नहीं होंगे। फ्यूचर बिल का यहाँ क्या मतलब है, फ्यूचर बिल का मतलब है, मान के चलें ये अमेरिका है, ये आपका ब्रिटेन है, यहाँ के मर्चेंट ने बेसिकली यहाँ पर मान के चलें ट्रेडिंग की, यहाँ पर आइटम इंपोर्ट हुआ, ओके, अमेरिका में जो आइटम इंपोर्ट हुआ, अब इसके बदले यहाँ पर क्या पैसा देना होगा, तो ये क्या करते थे, फ्यूचर बिल का यूज करते थे कि यहाँ पर ये फ्यूचर बिल का यूज करते थे कि इन फ्यूचर में हम आपको ऐसा ऐसा पैसा देंगे। तो वही चीज यहाँ पे क्या हो गई, यहाँ पर ये करेंसी एक्ट लेकर आए हैं। करेंसी एक्ट के तहत क्या था कि अब जो ये पैसा दिया जाएगा वो एक तो फ्यूचर बिल में नहीं दिया जाएगा, पहली बात फ्यूचर बिल में नहीं दिया जाएगा, मतलब पेपर मनी को अब इन्होंने रेगुलेट करने के लिए करेंसी एक्ट 1764 को लेकर आए। ओके, अब इसके तहत क्या हुआ, अगर आप फ्यूचर बिल में पैसा नहीं देंगे, पेपर मनी में आप उसको रेगुलेट करेंगे, तो आप पैसा देंगे कैसे, अब आप पे करेंगे, रीपे कैसे करेंगे, आप गोल्ड और सिल्वर में अब आप यहाँ पर पैसा देंगे। ऐसा बेसिकली इन्होंने क्यों किया, ऐसा इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर अमेरिका की कॉलोनीज की जो यहाँ पर करेंसी थी वो डिप्रिसिएट हो रही थी। अब डिप्रिसिएट अगर होगी करेंसी तो जो ब्रिटेन के मर्चेंट्स, जो ब्रिटेन के ट्रेडर्स हैं, अगर उनको ये पैसा दिया जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, उन्हें नुकसान होगा। तो उसके लिए यहाँ पर करेंसी एक्ट 1764 लाया गया, जो कि पहले से ही अमेरिका के पास गोल्ड और सिल्वर के रिजर्व्स क्या थे, यहाँ पर कम थे। ओके, अमेरिका के पास यहाँ पर आप देखेंगे को गोल्ड और जो सिल्वर के रिजर्व थे पहले से ही कम थे। अब जब ये रिजर्व्स कम थे और इस पे उन्हें पेमेंट करना पड़ेगा तो डेफिनेटली वो उन्हें ये चीज़ पसंद नहीं आएगी, नाराज होंगे। सेकंड एक्ट आप यहाँ पे देखें क्या आया, सेकंड एक्ट 1764 में आया शुगर एक्ट 1764। तो शुगर एक्ट 1764 क्या है आपका, शुगर एक्ट 1764 बेसिकली स्मगलिंग के लिए मेन फोकस किया गया था। क्या हुआ था यहाँ पे, वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडोनेशिया से और फ्रांस की जो कैरिबियन सी में कॉलोनीज थी, तो यहाँ से क्या होता था, यहाँ से स्मगलिंग होके शुगर वगैरह यहाँ पर अमेरिका में आती थी। ओके, अब स्मगल्ड हो रही है तो इस चीज़ को रोकने के लिए यहाँ पर शुगर एक्ट लेकर आए थे, जिसके तहत जो कस्टम ऑफिसर्स थे उनको ज़्यादा से ज़्यादा पावर दी गई, उनको रेगुलेट किया गया। इवन वाइस एडमिरल्टी कोर्ट अगर कोई स्मगल करते हुए पकड़ा जाता है तो विथआउट जूरी, बिना जज के ही उसको सजा मिल सकती है। ऐसा कोर्ट यहाँ पर नोवा स्कोटिया में यहाँ पर ओपन किया गया इसके तहत।
इसके बाद हम देखते हैं एक और एक्ट यहाँ पर लेकर आए जो कि बहुत ही ज़्यादा मतलब लड़ाई की जड़ बना, वो था स्टाम्प एक्ट 1765। अब स्टाम्प एक्ट 1765 बेसिकली क्या था, स्टाम्प एक्ट 1765 क्या था आपका, जैसे कि अभी आप देखते हैं आप गवर्नमेंट स्टाम्प्स वगैरह लेने जाते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, गवर्नमेंट की आपको सील लगी होती है, उस पर आपको यहाँ पर कुछ रुपए देने पड़ते हैं। और दस रुपये का स्टाम्प हो सकता है, सौ रुपये का। तो इसी तरीके से यहाँ पे क्या हुआ, स्टाम्प एक्ट आया जिसमें क्या था कि आपकी जितनी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल थिंग्स हैं, जैसे कि newspaper, licence, deeds, bonds, leases और पैम्पलेट्स, इन पे क्या होगा, बेसिकली गवर्नमेंट का स्टैंप लगा होगा जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का होगा, ब्रिटिश गवर्नमेंट का स्टैंप लगा होगा और यहाँ पर उसके लिए आपको मनी पे करना होगा। ओके, अब इसके लिए क्या हुआ, मनी पे करना होगा। अब ऐसा क्यों किया, ऐसा करने का कारण क्या था? ऐसा करने का कारण ये था कि जब फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में युद्ध हुआ यहाँ पर, ओके, जब ये युद्ध हुआ तो ब्रिटेन को इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा हार्म हुई, ब्रिटेन की इकोनॉमी हार्म हुई। साथ ही साथ पहला रीजन, दूसरा रीजन, अभी यहाँ पे ट्रॉप्स को बढ़ाना पड़ा। क्यों? क्योंकि कनाडा भी अब यहाँ पर था तो बॉर्डर फोर्स, बॉर्डर जो लाइन थी वो बढ़ गई। तो इसकी भरपाई के लिए क्या किया गया, इसकी भरपाई के लिए यहाँ पर स्टाम्प एक्ट 1765 लेके आया। अब इससे क्या हुआ, रेवेन्यू जो जनरेट हुआ स्टाम्प एक्ट से वो करीबन करीबन वन लाख पाउंड्स हर साल आपका जनरेट होता था, जो कि रेवेन्यू पूरी कॉलोनी से जो कलेक्ट होता था उसका वन थर्ड था। तो आप सोच सकते हैं कि स्टाम्प एक्ट कितनी ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करता था। हालांकि ऐसा नहीं है कि ये आ, पहले ऐसा नहीं होता था, पहले इन सारी चीज़ों पे नहीं होता था, लेकिन अभी ये डायरेक्ट मेथड यूज़ करने लगे। इसके लिए इन्होंने स्टाम्प ऑफिस खोला लंदन में, इंस्पेक्टर हर एक कॉलोनी में, तेरह कॉलोनी थी तो हर एक कॉलोनी में इंस्पेक्टर यहाँ पर लाए गए और स्टाम्प डिस्ट्रीब्यूटर यहाँ पर किए गए। अब स्टाम्प एक्ट क्या हुआ, स्टाम्प एक्ट बहुत ही ज़्यादा आप समझें कि एक लड़ाई की जड़ बना, ठीक है। यहाँ पे स्टाम्प ड्यूटी लगी, स्टाम्प ड्यूटी जैसी लगी तो यहाँ पर प्रोटेस्ट होना चालू हो गया, बहुत ही ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ। प्रोटेस्ट का कारण क्या था? प्रोटेस्ट का कारण ये था कि सबसे पहली बात, आप हमसे टैक्स नहीं ले सकते, जो पहले से वो 1760 में ही उन्होंने बात करना स्टार्ट कर दी थी, नो टैक्स विदाउट रिप्रेजेंटेशन। जब आप हमें रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहे हैं तो आपकी पार्लियामेंट हम पर टैक्स नहीं लगा सकती है। तो वही एक बात हो गई थी। और दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या था कि जो सेल्फ गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट होता है कि लोकल बॉडीज वगैरह टैक्स लगाएंगी, तो आप उस कॉन्सेप्ट को ये क्या था, थ्रेटन कर रहा था। तो अब आप यहाँ पर हम पे टैक्स नहीं लगा सकते। इसके बाद आपकी देखेंगे तो मर्चेंट्स, लॉयर, माइंड्स, ये सारे के सारे बेसिकली क्या हुआ, यहाँ पर इकट्ठे हुए थे और प्रोटेस्ट करना यहाँ पर चालू हो गया था। और यहाँ पर इनकी एक डिमांड ये राइज हो रही थी कि सिर्फ कॉलोनीज जो रिप्रेजेंट कर रही है सिर्फ वो ही यहाँ पर टैक्स लगा सकती है, यहाँ पर किसी बाहर कॉलोनियल मास्टर को पावर नहीं है कि वो हम पर टैक्स लगा सके।
ओके, तो इसके लिए आप देखेंगे मैसाचुसेट्स ने यहाँ पर पहला फॉर्मल एक्शन लिया, मैसाचुसेट्स ने यहाँ पर पहला फॉर्मल एक्शन यहाँ पर लिया। इसके विरोध में स्टाम्प ने फिर वर्जीनिया आप रिजोल्यूशन पास हुआ। ये भी एक क्या था, ये भी एक प्रोटेस्ट था, एक तरीके का प्रोटेस्ट था, एक तरीके का ये डिक्लेरेशन कर रहे थे कि स्टाम्प ड्यूटी को नहीं मानेंगे। इसके बाद मैसाचुसेट्स ने बाकी कॉलोनीज को, बाकी जो तेरह कॉलोनी ग्यारह कॉलोनीज बची उनको बुलाया कि मीटिंग ऑर्गेनाइज की कि साथ में आए और ब्रिटेन की पार्लियामेंट से ये बात करते हैं कि इस टाइप का टैक्स नहीं लगा सकते, आपके पास हमारे ऊपर राइट ही नहीं है। और यहाँ पर सबने मिलकर एक डिक्लेरेशन निकाला। डिक्लेरेशन का नाम क्या था? Declaration of right of grievances. Okay, rights and grievances, आपकी क्या राइट्स हैं और वो उनकी क्या ग्रीवांसेस हैं, इस पर पूरा एक डिक्लेरेशन, एक लेटर तैयार किया जो कि British parliament upper house lower house को और वहाँ के किंग को ये लेटर भेजा गया। इसमें उन्होंने तीन बातें लिखी। पहली बात तो थी कि नो टैक्स विदाउट रिप्रेजेंटेशन, आपकी पार्लियामेंट में अमेरिकन रिप्रेजेंटेड नहीं है तो आप हम पे टैक्स नहीं लगा सकते। टैक्स लगाने का राइट सिर्फ हम हम कॉलोनीज के पास है, लोकल बॉडीज के पास है, जो लोकल असेंबलीज हैं सिर्फ उनके पास राइट है, आपके पास हम पर टैक्स लगाने का कोई राइट ही नहीं है। और इसके बाद भी अगर आप नहीं मानेंगे तो जो हम इंपोर्ट करते हैं उसको हम रिड्यूस कर देंगे, उसको हम रिड्यूस कर देंगे, आप ये समझ लीजिए। तो ये सब धमकियां जब दी गई, उन्हें समझाया गया, तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश ने क्या किया, इस एक्ट को रिपील किया। ओके, यही कारण नहीं था ब्रिटिश एक्ट ने ये जो एक्ट आया, स्टाम्प एक्ट आया, उसको रिपील किया, स्टाम्प ड्यूटी को रिपील किया। इसके साथ आप देखें कुछ अन अंडरग्राउंड ऑर्गेनाइजेशन तैयार हो गई थी। ओके, सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम बोलते हैं, जैसे कि Sons of Liberty, Daughter of Liberty, इस टाइप की कुछ ऑर्गेनाइजेशन वहां पर तैयार हो गई थी। ओके, बोस्टन में बेसिकली ये हुई थी तैयार। एक बार मैप में देखते हैं बोस्टन कहाँ पर है आपका। बोस्टन पोर्ट है मैसाचुसेट्स का, जो ये आप रीजन देख रहे हैं, ये जो रीजन है बेस, बेसिकली मैसाचुसेट्स का, यहाँ पर आप देखेंगे ये बोस्टन पोर्ट है आपका। ओके, ये बोस्टन पोर्ट है, ये आपका बेसिकली मैप है और ये आपका बोस्टन पोर्ट है, करेक्ट। तो यहाँ पर इन्होंने बेसिकली सन्स ऑफ लिबर्टी ने सबसे ज़्यादा एक्शन जो लिया यहाँ पर न्यूयॉर्क में लिया। अब न्यूयॉर्क कहाँ पर है? ये आपका मैसाचुसेट्स है, ये आपका न्यूयॉर्क है। ओके, तो न्यूयॉर्क में बेसिकली इन्होंने लोगों को प्रिवेंट किया कि आप स्टैम्प ड्यूटी का यूज़ नहीं करेंगे, अपना काम कीजिए लेकिन स्टैम्प ड्यूटी का आप यूज़ नहीं करेंगे। साथ ही साथ इन लोगों ने स्ट्रीट्स में मार्च किया, शाउटिंग, एक नाराबाजी यहाँ पर करने लगे, liberty property and no stamps, हमें लिबर्टी चाहिए, आज़ादी चाहिए, लिबर्टी होनी चाहिए, हमें हमारी प्रॉपर्टी है उस पर कोई भी हम टैक्स नहीं देंगे, साथ ही साथ स्टैम्प वगैरह ड्यूटी वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। जो राजा की, ब्रिटिश किंग की जो यहाँ पर इमेजेस वगैरह थी उनको फाड़ा। ओके, इसके साथ ही साथ जो यहाँ के स्टाम्प ऑफिसर है उनको कंपेल किया, डराया धमकाया कि आप यहाँ से रिजाइन कर दें।
इतना ही नहीं, यहाँ तक कि आप देखेंगे जब ये सारी चीज़ें होती हैं तो अपनी कंट्री में अगर आप लोगों को भरोसे पर नहीं लेंगे तो वहाँ पे भी आप देखेंगे विरोध चालू हो जाएगा। इसी तरीके से विरोध आप देखेंगे इंग्लैंड में हुआ। इंग्लैंड में कुछ लोग यहाँ पर सिंपथाइज हुए अमेरिकन से और उन्होंने यहाँ पर अपना आवाज़ उठाई। उन्होंने कहा कि आप इंग्लैंड में जो इंग्लिश पीपल्स हैं उनको आप दबा नहीं सकते हैं और बेसिकली ब्रिटिश पार्लियामेंट के पास कोई राइट ही नहीं है। किस बेसिस पे ब्रिटिश पार्लियामेंट अमेरिकन के ऊपर ये टैक्स वगैरह लगा रही है। तो इस तरीके से जब इशू राइज हुआ तो ब्रिटिश पार्लियामेंट को यहाँ पर ये इस एक्ट को यहाँ पर रिपील करना ही पड़ा और कोई ऑप्शन नहीं था। ओके, जब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था पर ब्रिटिश पार्लियामेंट ने यहाँ पर एक डिक्लेयर किया जिसको हम बोलते हैं डिक्लेयर डिक्लेरेटरी एक्ट। ओके, यहाँ पर उन्होंने एक डिक्लेरेशन दिया कि ब्रिटिश पार्लियामेंट ये रिपील कर रही है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि ब्रिटिश पार्लियामेंट आगे टैक्स नहीं लगा सकती है। ब्रिटिश पार्लियामेंट के पास पूरा पावर है अपनी कॉलोनीज पर टैक्स लगाने का। और इसको ध्यान मद्देनजर रखते हुए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने स्टैम्प ड्यूटी को तो रिपील किया, लेकिन कंज्यूमर गुड्स पर टैक्स लगाना चालू कर दिया और एक लॉ निकाला जिसपे कहा गया कि पेपर, ग्लास, टी और पेंट पर अब आपको इंपोर्ट ड्यूटी देना पड़ेगा। और जैसे ही उन्होंने इंपोर्ट ड्यूटी यहाँ पर लगाई, अमेरिकन्स ने अपना जो इंपोर्ट करते थे ब्रिटिश से वो हाफ कर दिया, वो रिड्यूस कर दिया, जो बात उन्होंने डिक्लेरेशन में कही थी। ये सारी चीजें हुई यहाँ पर। ओके, ये सारी चीजें हुई यहाँ पर। उसी बीच में क्या होता है, उसी बीच में आप देखिए मैंने आपको बताया कि एटीन्थ मार्च को डिक्लेरेटरी एक्ट निकाला गया। डिक्लेरेटरी एक्ट आपको पता है क्या है। वहीं उसी बीच में आप देखें आपको 1765 में ही जब स्टाम्प एक्ट की विरोध हो रहा था तभी एक वहां पर आया था कोटर्निंग एक्ट। अब कोटर्निंग एक्ट में क्या था आपका, कोटर्निंग एक्ट में ये था कि जो भी अब यहाँ पर ट्रॉप्स वगैरह हमारी रहेंगी, ब्रिटिश की जो ट्रॉप्स वगैरह अमेरिकन की सुरक्षा में लगी होंगी, अमेरिका के बॉर्डर्स की सुरक्षा में लगी होंगी, कहीं कोई और कॉलोनीज ना बना ले अमेरिका में, तो उसके लिए जो भी खाना पीना खर्चा, रहने का खर्चा, जो भी खर्चा होगा वो अमेरिकन के द्वारा ही पे किया जाएगा। ये एक्ट उसी बीच में यहाँ पर ला दिया गया। अब आप देखेंगे यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर बेसिकली 1766 में इसको रिपील किया गया और उसी समय डिक्लेरेटरी एक्ट निकाला गया अपनी इमेज बचाने के लिए कि हालांकि हमने इसको रिपील किया है लेकिन हमारे पास पूरा राइट्स है, और वहां पर उन्होंने कंज्यूमर गुड्स पर टैक्स लगा दिया। इसके बाद आप देखें जब यहाँ पर इंपोर्ट रिड्यूस हुआ, इंपोर्ट रिड्यूस हुआ, स्टैम्प एक्ट का इशू आया, तो यहाँ पर क्या हुआ, ग्रीन वैली की जो यहाँ पर मिनिस्टर थी वो फेल हो गई, यहाँ मतलब कि उनको अपने पीएम की पोस्ट से इस्तीफा देना पड़ा। अब जब उन्हें अपनी पीएम की पोस्ट से इस्तीफा देना पड़ा तो उस समय जो नए पीएम बने वो कौन थे, वो थे आपके रोकिंगम। ओके, रोकिंगम उस समय आपके नए पीएम बने। ओके, रोकिंगम यहाँ पर आप देखें नए पीएम बने और चांसलर बने आपके टाउनसेंड, आपके यहाँ पर नए चांसलर बने, चांसलर ऑफ एक्सचेकर। ओके, लेकिन आप देखें यहाँ पर रोकिंगम की यहाँ पर तबीयत खराब हो जाने के पास पूरी जो सत्ता थी, पूरी जो पावर थी वो टाउनसेंड के पास आए। अभी इन्होंने क्या किया, इन्होंने यहाँ से कुछ चीजें तो सीखी ग्रीन वैली से, इन्होंने कुछ चीजें सीखी, लेकिन उन्होंने भी सब कुछ यहाँ पर चीज़ों को बिगाड़ा, ठीक है। देखते हैं कैसे। इन्होंने सबसे पहले जो शुगर एक्ट, मोलेसिस वगैरह पे जो इम्पोर्ट ड्यूटी थी, ओके, उसको यहाँ पर कम किया। उन्होंने कहा कि पहले तीन डॉलर लगती थी, अब वो एक डॉलर लगेगी पर गैलोन। ये तो एक कॉन्सिलेटरी एक स्टेप था, ये सिर्फ एक ही ऐसा स्टेप था जो अमेरिकन के फेवर में था। बाकी सारे स्टेप्स देखें वो अमेरिकन के विरोध में थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने पेंट, पेपर, ग्लास, टी और लीड पर अब यहाँ पर इन्होंने इंपोर्ट ड्यूटी फिर से इन आइटम्स पर इम्पोज कर दी, इन आइटम्स पर इंपोर्ट ड्यूटी इंपोज कर दी। साथ ही साथ कहा कि अब जो गवर्नर हैं, जजेस हैं और जो रॉयल ऑफिसर्स हैं, उनकी जो सैलरी होगी, उनकी सैलरी कौन देगा, अमेरिकन्स के द्वारा उनकी सैलरी पे की जाएगी। तो ये सारी चीज़ें अमेरिकन्स को पसंद नहीं आ रही थी। साथ ही साथ उन्होंने क्या किया, जो बोर्ड ऑफ कस्टम्स थे, board of custom, custom duty वगैरह या स्मगलिंग वगैरह ना हो, उसके लिए इन सारे कमिश्नर्स और अदर एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरीज को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर पावर उन्हें प्रोवाइड किए गए। इसी बीच आप देखेंगे कि न्यूयॉर्क असेंबली यहाँ पर इशू होता है। न्यूयॉर्क असेंबली इशू होता क्यों है, अभी हमने, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक क्वार्टर्निंग एक्ट आया था। क्वार्टर्निंग एक्ट के तहत क्या था कि यहाँ पर आपके एरिया में जो भी ट्रॉप्स रहेगी उसका पेमेंट कैसे होगा, उसका खाना पीना खर्चे का सब कुछ जो खर्चा होगा वो कैसे होगा, अमेरिकन कॉलोनीज देंगी। ओके, अमेरिकन कॉलोनीज देंगी। वहाँ की जो लोकल लेजिस्लेटिव असेंबली है वो इस एक्ट के थ्रू यहाँ पर इनका खर्चा देंगी। लेकिन उसी बीच क्या हुआ, न्यूयॉर्क की जो असेंबली थी इन्होंने रिफ्यूज कर दिया कि वो ये टैक्स नहीं देंगी, वो ये पेमेंट नहीं करेंगी। और जैसे कि रिफ्यूज यहाँ पर न्यूयॉर्क की असेंबली ने, लोकल असेंबली ने रिफ्यूज किया, तो ऊपर से क्या हुआ, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने अपनी सुप्रीमेसी दिखाने के लिए, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने अपनी सुप्रीमेसी दिखाने के लिए न्यूयॉर्क असेंबली जो थी आपकी न्यूयॉर्क असेंबली को क्या किया, सस्पेंड कर दिया। न्यूयॉर्क असेंबली को सस्पेंड कर दिया अंडर डिक्लेरेटरी एक्ट। अब डिक्लेरेटरी एक्ट में आपको बता चुका हूं कि हमारे पास पूरा राइट है आप पे टैक्स लगाने का, साथ ही साथ आपके ऊपर कोई भी कानून बनाने का हमारे पास पूरा राइट है। आप उस राइट को नहीं अमान्य नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते कि रिफ्यूज करें। तो इस एक्ट के अंदर, डिक्लेरेटरी एक्ट के अंदर उन्होंने क्या किया, न्यूयॉर्क असेंबली को यहाँ पर सस्पेंड कर दिया। हालांकि बाद में न्यूयॉर्क असेंबली ने इस जो ये बिल पास होना था ट्रॉप्स के पेमेंट का, उसको पास कर दिया, वहां से पैसा निकाल दिया गया। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने भी न्यूयॉर्क असेंबली का जो सस्पेंशन था वो रिफ्यूज कर दिया। तो ये एक इश्यू था जिससे लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब समझ में आया, लोगों को, अमेरिकन को लगा कि मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट न्यूयॉर्क की असेंबली को कर सकती है, हमारी इमेज क्या है यहाँ पर। ओके, सो यहाँ पर कुछ कॉन्स्टिट्यूशन की उनको अवेयरनेस, पॉलिटिकल अवेयरनेस, बाकी कुछ इशू राइज हुए, देखते हैं कैसे। अब इसका रिजल्ट क्या हुआ टर्म्स एंड मेजर्स का।
जो इतने सारे उन्होंने मेजर्स लिए उसका क्या हुआ, यहाँ पर एक जो मर्चेंट्स थे, मैन्युफैक्चरर्स थे, जो बाकी अमेरिकन थे, उन्होंने क्या किया कि अब वो क्या करेंगे, अब वो यहाँ से इंपोर्ट को रिड्यूस कर देंगे, ब्रिटेन से इंपोर्ट को रिड्यूस करेंगे। अगर ब्रिटेन से वो इंपोर्ट को रिड्यूस करेंगे तो कहीं ना कहीं उन पर इकोनॉमिक प्रेशर बनेगा, और इकोनॉमिक प्रेशर बनेगा तो कहीं ना कहीं वो अमेरिकन की डिमांड को फुलफिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जॉक डिकिंसन जो हैं आपके, उन्होंने एक बेसिकली इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटी है अमेरिकन की, पॉलिटिकल फील्ड से भी थे ये। इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल इशू राइज किया। अब कॉन्स्टिट्यूशनल इशू जो राइज किया, उन्होंने पैम्पलेट्स वगैरह यहाँ पर छापी, उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल इशू राइज किया लोगों को अवेयर करने के लिए। अब वो इशू क्या था, उन्होंने कहा कि हमसे टैक्स किस बेसिस पे ले रहे हैं, वही सारी चीजें, no tax without representation, tax किस बेसिस पे ले रहे हैं, और जो साथ ही साथ जो टाउन्स एंड ड्यूटीज, जो इतनी सारी इन्होंने यहाँ पर ड्यूटीज इम्पोज की हैं हम पर, पेपर पे, ग्लास पर, टी पर, इतनी सारी जो उन्होंने ड्यूटीज इम्पोज की हैं हम पे, ये किस बेसिस पे कर पाए हैं, ये लॉ हम पे कैसे बना रहे हैं, ओके। और साथ ही साथ जो न्यूयॉर्क का डिक्लेरेटरी जो इशू था उस पर भी इन्होंने यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल अवेयरनेस लोगों में अवेयर किया, ओके। इसके बाद क्या हुआ, मासाचुसेट्स के जो सैमुअल एडम्स थे, इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटी हैं, वहाँ की पॉलिटिकल फील्ड से भी कनेक्टेड हैं और रेडिकल थिंकर हैं, आपकी ये रेडिकल थिंकर हैं। इन्होंने एक सर्कुलर लेटर किया जिसमें उन्होंने बताया कि जो टाउन सेट के जो जितने भी मेजर्स हैं ना, वो बेसिकली हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को कहीं ना कहीं खा रहे हैं, कहीं ना कहीं ख़त्म कर रहे हैं, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं। आप हम पे इतने सारे मेजर्स नहीं लगा सकते हो, आप कस्टम ऑफिसर्स को यहाँ तैनात नहीं कर सकते हो, जो कि हमारी जो लिबर्टी है, हमारी कंट्री में हम सोवरेन कंट्री की तरह काम करना चाहते हैं, आप हम पर कोई और अथॉरिटी इम्पोज नहीं कर सकते हैं। तो ये सारे इश्यूज यहाँ पर सैमुअल एडम्स ने अपने सर्कुलर लेटर में राइज किए, जिससे लोगों को और ज़्यादा अवेयर किया जा सके। अब ये सब सारी चीज़ें हुई तो इससे क्या होता है, यहाँ पर आपका ब्रिटिश किंग जो थे वो गुस्सा आ गए, ओके। अब वो गुस्सा हो गए, बोले ओ हो इतनी हिम्मत हो गई तुम्हारी। तो यहाँ पर उन्होंने क्या किया, 1768 में ब्रिटिश ट्रॉप्स को भेजा। अब ये ट्रॉप्स को क्यों भेजा, क्योंकि जो सैमुअल एडम्स थे उन्होंने अपने कहा कि मेरे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, आप बोर्ड ऑफ कस्टम ड्यूटीज वगैरह कोई ऐसी अथॉरिटी हम पे इम्पोज नहीं कर सकते हो। तो उस अथॉरिटी को इम्पोज करने के लिए उन्होंने बोस्टन ब्रिटिश ने ट्रॉप्स भेजे कि आप बोस्टन जाएं, बोस्टन पोर्ट पे जाएं और जो वहाँ पे बोर्ड ऑफ कस्टम कमिश्नर्स हैं उसकी देखभाल करें। लेकिन ये सारी चीज़ें जो वहाँ के रेडिकल थिंकर्स थे जैसे कि सैमुअल एडम्स वगैरह, उन्हें सारी चीज़ें पसंद नहीं आई। इसी कारण बस क्या हुआ यहाँ पर, इसी कारण में आप देखेंगे कि यहाँ पर जब ब्रिटिश ट्रॉप्स थी और यहाँ पर जो अमेरिकन पीपल्स थे उनके बीच में एक झड़प स्टार्ट हो जाती है, जिसको बोलते हैं हम डिंग डोंग बैटल। 1770 में यहाँ पर जब डिंग डोंग बैटल होती है तो उसमें क्या होता है, कैप्टन जो होते हैं प्रेस्टोन होते हैं, वहाँ के लोगों ने पहले क्या होता है वहाँ के सोल्जर्स को पकड़ लिया होता है, ठीक है। पकड़ने के बाद जब कैप्टन प्रेस्टोन वहाँ पे पहुँचते हैं तो उन सोल्जर्स को छुड़ाने के लिए वो फायर का यहाँ पर ऑर्डर दे देते हैं, उस वजह से अमेरिकन कुछ अमेरिकन लोग मर जाते हैं। ओके, उनकी मृत्यु के कारण गोली चल चलवा दी यहाँ पे कैप्टन ने, तो उसकी मृत्यु के कारण तो अब यहाँ पे क्या हुआ, अब जो कैप्टन प्रेस्टन थे, अब ये इशू यहाँ पर क्या इन्होंने डिमांड की, एक तो पहली बात कैप्टन प्रेस्टन की जो आ, कोर्ट में वो होनी चाहिए, सुनवाई होनी चाहिए, वो अमेरिका में होनी चाहिए। लेकिन ब्रिटेन ने कहा आप हम पे विश्वास रखें, इनको सख्त से सख्त सजा मिलेगी, हम पूरी कमेटी बिठा लेंगे, उसकी जांच करेंगे, इनको ब्रिटेन के कोर्ट में ही आप यहाँ पर प्रेजेंट होने के लिए वो, तो अमेरिकन ने ये ब्रिटेन की कोर्ट में प्रेजेंट हुए, वहाँ की ब्रिटेन की कोर्ट ने एक हल्की फुल्की सजा देके इनको रिलीज कर दिया, इनके साथ जो बाकी सोल्जर्स थे। तो ये अमेरिकन्स के लिए एक आंख खोल दी गई कि ब्रिटेन अब अलग, मतलब ब्रिटेन का एक अलग ही वो है, वो हमारे ऊपर अब कॉलोनियल मास्टर्स की तरह काम कर रहा है टोटली। इसके बाद यहाँ पर क्या होता है, एक और इंसिडेंट होता है, रोडे आइलैंड इंसिडेंट्स होता है। वो देखें आप, रोडे आइलैंड्स कहाँ पर ये है, ये छोटा सा दिख रहा है आपको, ठीक है, मैं मैप बड़ा करता हूँ थोड़ा, ये ये है आपका, ओके, ये मैसाचुसेट्स है, ये न्यूयॉर्क है, ये आपका रोडे आइलैंड है। तो यहाँ पर क्या होता है बेसिकली, यहाँ पर एक इंसिडेंट यहाँ पर होता है। अब ये क्या होता है यहाँ पर, इसी तरीके से जैसे कि यहाँ पर एक इंसिडेंट हुआ ना, उसी तरीके से एक गैस्पी, गैस्पी क्या है आपकी सर्वे शिप थी, सर्वे शिप थी ब्रिटेन की, ओके, ब्रिटेन की सर्वे शिप थी। तो बेसिकली यहाँ पर उन लोगों ने आग लगा देती है, अमेरिकन इसको जला देते हैं, तो इसके लिए कमीशन बिठा दी जाती है उन लोगों को सजा देने के लिए। लेकिन वहाँ पे कोई सब किसी ने कुछ कहा ही नहीं कि कैसे जली, तो उस वजह से कोई क्रू नहीं बना। तो ये एक ब्रिटेन को भी यहाँ पर इनके ऊपर गुस्सा बैठे हुए थे कि एक्शन लेना है। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे होंगे कि अमेरिकन और ब्रिटेन के बीच में यहाँ पर दूरियां बढ़ती चली जा रही थी। इसके बाद यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अब आते हैं हमारे लॉर्ड नॉर्थ ऐसा प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंग्लैंड। जब लॉर्ड नॉर्थ ऐसा प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंग्लैंड आते हैं तो उन्होंने एक ठंडे दिमाग से चीज़ों को सोची, एक समझदार प्राइम मिनिस्टर थे यहाँ पर, जिन्होंने जो कि आपके लॉर्ड टाउनसेंड ने और ग्रीन वैली ने, यहाँ तक कि रॉकिंगम ने, जो भी रॉकिंगम तो काम ही नहीं कर पाए, यहाँ जो एक्सट्रीम स्टेप्स लिए गए जिससे ब्रिटेन और अमेरिका के रिलेशंस बिगड़े, उन रिलेशंस को सुधारने के लिए इन्होंने कई सारे स्टेप्स लिए। सबसे पहले इन्होंने कहा कि अगर हम कंप्लीटली रिट्रीट कर देते हैं जो भी टैक्स वगैरह टाउनसेंड ने जो टैक्स वगैरह लगाए हैं, तो कहीं ना कहीं वो हमारी कमजोरी दिखाई जाएगी। ये बेसिकली आ, समझ रहे थे कि अमेरिका में एक आंदोलन रिवॉल्ट चालू हो रहा है, अगर इसको नहीं संभाला गया तो ब्रिटेन को अमेरिका कॉलोनी खोनी पड़ेगी। तो इन्होंने कहा कि हम पार्शियल रिट्रीट करते हैं, सिर्फ टैक्स जो होगा वो आपका सिर्फ टी पर होगा, बाकी जगहों पर आपका टैक्स नहीं होगा। मतलब कि अब यहाँ पर देखें कुछ समय के लिए यहाँ पर शांति आती है, लेकिन यहाँ पे जो अमेरिका में कुछ अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स बढ़ चुके थे, वो इस शांति से खुश नहीं थे। कुछ लोग खुश थे, कुछ लोग खुश नहीं थे। जैसे कि रेडिकल्स थे, रेडिकल्स जो थे वो बेसिकली चाहते थे कि कंप्लीट फ्रीडम होनी चाहिए, एक अमेरिका एक सोवर्जिन कंट्री की तरह काम करना चाहिए, डेमोक्रेसी होनी चाहिए, रिपब्लिकन कंट्री होनी चाहिए, जिसके ऊपर किसी का भी अधिकार नहीं हो, जो कॉलोनियल का ठप्पा लगा है उस कॉलोनियल के ठप्पे को खत्म होना चाहिए। इसमें कौन कौन थे? इसमें लॉयर्स थे, शिप वर्कर्स थे, आर्टिसंस, न्यूज़पेपर पब्लिशर्स, और नाम में देखें तो Samuel Adams, Charles Thomson, George Washington, Thomas Jefferson, इस टाइप के रेडिकल थिंकर्स थे यहाँ पर। जबकि कंजर्वेटिव्स कौन थे? कंजर्वेटिव्स का मानना था कि ब्रिटेन के साथ हमारे अच्छे रिलेशंस जो पहले से हैं उन रिलेशंस को आगे बढ़ना चाहिए, और जो भी गलतियां टाउनसेंड या फिर रॉकिंगम से हुई हैं, ग्रैंड वैली से जो गलतियां हुई हैं, उन गलतियों को अमेरिकन्स को भूल जाना चाहिए और अमेरिका ब्रिटेन के साथ एक अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने चाहिए। इसमें आपके देखेंगे तो professional politicians, royal officers, merchants and rural populations थी। लेकिन रेडिकल की पॉपुलेशन क्या थी? रेडिकल की पॉपुलेशन जनता जो थी बेसिकली वो यहाँ पर स्टेप्स, एक्सट्रीम स्टेप नहीं ले सकते थे क्योंकि इनकी पॉपुलेशन यहाँ पर कम थी। इनकी जो विचारधारा थी, इनकी सोच जो वाले जो लोग थे ना वो कम थे। तो इन्होंने क्या किया, इनको ये एविडेंस कब मिला, इनको सैमुअल एडम्स जब यहाँ पर 1771 में कंजर्वेटिव्स के जब चुनाव हुआ, मैसाकस में जब चुनाव हुआ तो कंजर्वेटिव से ये सैमुअल एडम्स यहाँ पर हार गए। तो ये समझ गए थे कि अभी हमारी जैसी सोच के लोग अमेरिका में नहीं है। तो इन्होंने क्या किया, एक कमेटी फॉर्म स्टार्ट कर दी, कमेटी ऑफ करस्पॉन्डेंस, जहां पर इन लोगों ने अपनी विचारधारा को सर्कुलेट करना चालू कर दिया। सबसे पहले फॉर्म की गई 1772 में, और साल भर के अंदर ही विद इन ईयर ये कमेटी आप देखेंगे हर तेरह ग्यारह कॉलोनीज में हुई थी। दो कॉलोनी नहीं हुई थी आपकी, ये पहली कॉलोनी है पेंसिल्वेनिया में नहीं हुई थी और नॉर्थ कैरोलिना में नहीं हुई थी। ओके, सो पेंसिल्वेनिया आपका ये है, यहाँ पर ये कॉलोनी और नॉर्थ कैरोलिना में ये फॉर्म नहीं हुई थी, बाकी कॉलोनीज में ये कमेटी फॉर्म हुई थी, जहां पर इन्होंने अपनी विचारधारा लोगों तक फैलाई, लोगों को अवेयर किया कि हमें इंडिपेंडेंट होना चाहिए, हमें आज़ाद यहाँ पर होना चाहिए। और इन्हीं की सोच थी, जो रेडिकल थिंकर्स थे ना, इन्हीं की सोच थी कि आप देखेंगे जब यहाँ पर टी एक्ट आया 1772 में, अब टी एक्ट क्या था 1772 में जो टी एक्ट आया था वो क्या था? अब 1772 में आप देखेंगे हमने एक इंडिया में आप देखेंगे तो रेगुलेटिंग एक्ट आया था। अब रेगुलेटिंग एक्ट क्यों आया था? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर बैंकरप्ट हो चुकी थी, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ पर जब 1772 में टी एक्ट आने का भी मकसद सिर्फ यही था क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी बैंकरप्ट जो हो चुकी थी उसको सर्वाइव कराने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने यहाँ पर ये स्टेप्स लिया था। अब यहाँ पर स्टेप्स क्या थे? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा था कि बेसिकली अभी जो है पहले इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ती थी, उस इंपोर्ट ड्यूटी को यहाँ पर क्या किया गया, कम कर दिया गया।
कि ईस्ट इंडिया कंपनी अगर अमेरिकन में कॉलोनीज में जाकर टी सेल करती है तो उस पर इम्पोर्ट ड्यूटी कम हो गई। सेकंड, अभी पहले ईस्ट इंडिया कंपनी को अमेरिका कॉलोनीज में जाने के लिए पहले ब्रिटेन जाना पड़ता था, फिर उधर से अमेरिका, अब वो डायरेक्ट यहाँ से जा सकते हैं। तो इससे क्या हुआ, जो टी का जो प्राइस था, ठीक है, वो क्या हुआ, कम हुआ। इससे उनके दो मकसद पूरे हो रहे थे, एक तो ईस्ट इंडिया कंपनी सर्वाइव हो जाती, साथ ही साथ जो यहाँ पर स्मगलिंग हो रही थी डच वगैरह से, इंडोनेशिया वगैरह से जो स्मगलिंग हो रही थी टी की, वो भी खत्म हो जाती है यहाँ पर। ओके, अब जब वो खत्म हो जाती है यहाँ पर तो ये दो थे। अब जब ये मार्केट में पहुँचे, अब जब ये ईस्ट इंडिया कंपनी मार्केट में पहुँचती तो इससे क्या होता है, जो वहाँ के पहले से मार्केट में बैठे हुए अमेरिकन हैं उनकी चाय महँगी हो जाती है यहाँ पर, और जो ईस्ट इंडिया कंपनी की चाय जो टी होती है वो सस्ती हो जाती है, तो उनका मार्केट खराब हो जाता। तो इस वजह से इन्होंने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी को मार्केट में घुसने नहीं दिया। ओके, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी की जो एक शिप आती है, बेसिकली शिप आती है मैसाचुसेट्स में जब शिप पहुँचती है, मैसाचुसेट्स में जब शिप पहुँचती है आपकी बोस्टन पोर्ट पर, तो वहाँ पे लोग यहाँ पर मना करते हैं कि आप शिप को यहाँ पर खाली नहीं करेंगे, वापस ले जाए शिप को। लेकिन वहाँ का जो गवर्नर था वो ऑर्डर देता है कि आप शिप को लेकर आए, खाली करें। ये जो एटीट्यूड था ये पसंद नहीं आया। और जो आप मैंने आपको बताया था सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन थी, जैसे सन ऑफ लिबर्टी हो गया, डॉक्टर ऑफ लिबर्टी हो गया, इन लोगों ने जो चाय थी उसको यहाँ पर आ, सी में फेंक दिया, और सी में फेंकने के कारण जो चाय फेंक दी सी में, उसको बोला जाता है यहाँ पर बोस्टन टी पार्टी। तो I hope ये क्लियर हो गया होगा बोस्टन टी पार्टी क्या है आपकी, करेक्ट। अब बोस्टन टी पार्टी यहाँ पर क्लियर हो जाता है। तो इसके बाद अब क्या होता है, ब्रिटेन ने यहाँ पर कुछ एक्सट्रीम स्टेप्स लिए अमेरिकन को पनिश करने के लिए। यहाँ पर ब्रिटेन ने कुछ एक्सट्रीम स्टेप्स लिए। अब वो एक्सट्रीम स्टेप्स क्या थे उनको भी एक बार देख लेते हैं हम। पहला स्टेप्स क्या था जो कि इनटॉलरेबल थी, जिन्हें बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। पहला स्टेप था मासाचुसेट्स की जो गवर्नमेंट थी उस पर एक्ट लेके आया। यहाँ पर इस गवर्नमेंट को क्या किया, सस्पेंड कर दिया गया। सस्पेंड करने के बाद मासाचुसेट्स को बेसिकली रॉयल रॉयल किंग के अंडर में, डायरेक्टली रॉयल किंग के अंडर में ला दिया गया। गवर्नर यहाँ पर अपॉइंट कर दिया गया। मतलब कि यहाँ की जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट थी उसको क्या किया गया, वहाँ की जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट थी उसको यहाँ पर खत्म कर दिया गया। करेक्ट, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को यहाँ पर खत्म कर दिया गया, पहला पॉइंट। दूसरा क्या हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस एक्ट। अब एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस एक्ट क्या है आपका, इसमें बेसिकली ये था कि कोई भी ब्रिटिश ऑफिसर्स, कोई भी ब्रिटिश ऑफिसर्स अगर कैपिटल ऑफेंस में पकड़ा जाता है, ठीक है, कोई भी ब्रिटिश ऑफिसर्स अगर कैपिटल ऑफेंस में पकड़ा जाता है तो उसके पास राइट था कि वो अपना ट्रायल ब्रिटेन में ही करवा सके। ये उसके पास राइट था कि वो अपना ट्रायल इंग्लैंड में करा सके अगर कोई भी ऑफिसर कैपिटल ऑफेंस में पकड़ा जाता है। बोस्टन पोर्ट को यहाँ पर बंद कर दिया गया और मैसाचुसेट्स गवर्नमेंट से कहा गया कि जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी का यहाँ पर नुकसान हुआ है, जो आपने टी फेंकी गई है, ओके, बोस्टन टी पार्टी जो आप लोगों ने की है यहाँ पर, उसकी पूरी भरपाई आप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कॉटनिंग एक्ट को पहले क्या हुआ था, सस्पेंड कर दिया गया था, उसको वापस से रिज्यूम कर दिया गया। यहाँ पर ट्रॉप्स को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रॉप्स यहाँ पर भेजी गई, जिसमें आगे ऐसे इंसिडेंट ना हो उसके लिए यहाँ पर ट्रॉप्स यहाँ पर भेजी गई। अब इसके बाद सबसे एक्सट्रीम स्टेप्स क्या लिया गया, क्यूबेक एक्ट, जिसके कारण आप देखेंगे कि जो इमीडिएट फीचर्स थे, अब इमीडिएट फीचर्स में क्या होगा, बोस्टन टी पार्टी हो गई आपकी, उसके बाद जो क्यूबेक एक्ट आया, okay, this is also one of the immediate reason कि आपका अमेरिकन वार ऑफ इंडिपेंडेंस होता है, अमेरिका यहाँ पर रिवॉल्ट कर देता है। अब क्यूबेक एक्ट बेसिकली क्या था, इसको हम यहाँ देखें थोड़ा सा, ये देखो आप, ये क्यूबेक है आपका, ठीक है, और ये क्यूबेक हो गया आपका, ठीक है। अभी एक, एक मैप और देखो यहाँ पे, ये बेसिकली क्यूबेक है आपका, ये फ्लोरिडिया है, अटलांटिक ओशियन है, ओके। अब यहाँ देखो ये आपकी मिसिसिपी रिवर जो है बेसिकली आपकी, ये इस टाइप से है। तो ये बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ, ये अभी ये पार्ट देखो, जो ये लाइन दिख रही है आपको, जो ये लाइन मैंने खींची है, ये बेसिकली पूरा यूएसए का पार्ट था, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये कंट्रीज थी, यहाँ पर जो ये कंट्रीज थी आपकी, जैसे कि ये न्यूयॉर्क हो गया, ओके, वर्जीनिया हो गया, ठीक है। तो ये कंट्रीज क्या सोच रही थी कि ये अपनी वेस्टर्न बॉर्डर को बढ़ाकर क्यूबेक को अपने आ, उसमें सबमिट कर लेंगे, अपने अंदर सम्मिलित कर लेंगे, अपना वेस्टर्न बॉर्डर्स बढ़ा देंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ क्या किया, गवर्नमेंट यहाँ पर क्यूबेक एक्ट यहाँ पर लेकर आई। क्यूबेक एक्ट में क्या हुआ, क्यूबेक एक्ट में एक बाउंड्री उन्होंने क्रिएट कर दी यहाँ पर, इस टाइप से वेस्टर्न बाउंड्री इन्होंने क्रिएट यहाँ पर क्रिएट कर दी हुडसन रिवर के नॉर्थ में, और ये आपका जो सुपीरियर लेक्स वगैरह हैं ये आपके उसके साउथ में हो गया आपको, और ये इस टाइप से उन्होंने एक बाउंड्री यहाँ पर क्रिएट कर दी। अब जब इन्होंने एक बाउंड्री यहाँ पर क्रिएट कर दी, पहला रीजन तो ये हुआ कि यहाँ पर उन्होंने क्या किया, यहाँ पर उन्होंने कोई लोकल गवर्नमेंट को सेटअप नहीं किया। ये डायरेक्ट क्या हुआ, ये डायरेक्टली जो आपका लीड किया जाएगा वो कैसे लीड किया जाएगा, डायरेक्टली आपका ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा लीड किया जाएगा, वहीं से नॉमिनेशन यहाँ पर किए जाएंगे। ओके, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट नाम की यहाँ पर चीज़ नहीं थी। तो ये अमेरिकन्स में क्या था, अमेरिका में अब ये पहला एक इस टाइप का मॉडल सेटअप किया जा रहा था। अभी तक क्या था, अमेरिकन्स को सेल्फ गवर्नमेंट यहाँ पर प्रोवाइड की गई थी, अब यहाँ पर क्या है, सेल्फ गवर्नमेंट नहीं रहेगी, अब डायरेक्टली यहाँ पर अपॉइंटमेंट किया जाएगा। ये डायरेक्ट एक ब्रिटिश कॉलोनी, ब्रिटेन कॉलोनी की तरह यहाँ पर काम करेगा, जहां पर लोकल सेल्फ हेल्प गवर्नमेंट वगैरह करके कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। ये पहला यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। दूसरा चीज क्या हुआ, आप देखेंगे जो ये ब्रिटेन, जो ये यूएस वाले थे, ओके, वहाँ पर बेसिकली क्या था, जो मैक्सिमम पॉपुलेशन थी ना वो प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियनिटी को मानती थी, प्रोटेस्टेंट रिलीजन्स को मानती थी। और क्यूबेक और कनाडा में बेसिकली क्या था आपका, कैथोलिक रिलीजन को मानते थे। तो इन्होंने यहाँ पर क्या किया ब्रिटेन ने, इनको पनिश करने के लिए उस कैथोलिक रिलीजन को क्या किया, रिकॉग्नाइज करना चालू कर दिया। अब जब उस कैथोलिक रिलीजन को रिकॉग्नाइज किया तो ये कहीं ना कहीं जो यूएसए की, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया की जो यूनिटी इंटीग्रिटी थी ना, उसको कहीं ना कहीं लोगों ने क्या किया था, हार्म करना चालू कर दिया था। और साथ ही साथ जो इनका एक सपना था कि अपनी बाउंड्रीज आगे राष्ट्रीय फ्रंटियर्स और क्यूबेक को भी अपने उसमें सबमिट कर लेंगे, अब वो चीज़ यहाँ पर नहीं हो पा रही थी। तो यही कारण था कि क्यूबेक एक्ट ने अमेरिकन को और ज़्यादा यहाँ पर रिवोल्ट करने के लिए मजबूर कर दिया। और जैसे कि ये 1775 में आपको होता है, आप देखेंगे कि 1775, 1776 से आपका यहाँ पर American war of independence start हो जाता है। उसी समय कुछ इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटी भी आती हैं और अपने जो लोगों को अवेयर करती हैं, मोटिवेट करती हैं कि हमें इंडिपेंडेंस अब ले लेनी चाहिए। जैसे कि पैट्रिक हेनरी ने आपका यहाँ पर मोटिवेट किया, एक स्पीच दिया और उसका इस, उनकी स्पीच में क्या था, गिव मी लिबर्टी, या तो मुझे आज़ादी दो, गिव मी लिबर्टी और गिव मी डेथ, या फिर मुझे मृत्युदंड दे दो। तो इस टाइप के जब वहाँ पे इंटेलेक्चुअल्स, अ, स्टेटमेंट्स पास हुए तो लोगों के अंदर और ज़्यादा मोटिवेशन आया और उन्होंने यहाँ पर अपने आप को इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया। फोर्थ जुलाई 1776 में यहाँ पर इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया। और अमेरिका, जब अमेरिका और ब्रिटेन के बीच में युद्ध चला and finally British army under Cornwallis, Cornwallis के अंडर में यहाँ पर ब्रिटिश आर्मी ने यॉर्क टाउन के पोर्ट पर यहाँ पर अपने आप को सरेंडर कर दिया। और 1783 में एक यहाँ पर treaty of, uh, peace of Paris यहाँ पर साइन होती है, जिससे अमेरिका यहाँ पर बेसिकली इनकी जीत में बेसिकली क्या था, यहाँ पर फ्रांस, स्पेन, नेदरलैंड, इन लोगों ने भी यूएस की यहाँ पर हेल्प की थी अगेंस्ट ब्रिटिश आर्मी। तो जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था कि ब्रिटेन, फ्रांस के एक राइटर का, अ, राइटर ने जैसे ही वो फ्रांस हारा था, बहुत जल्दी एक स्टेटमेंट पास किया था कि बहुत जल्द अमेरिका, ब्रिटेन भी अमेरिका कॉलोनीज को खो देगा, और उसका रीजन मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था। तो वो चीज़ उसकी यहाँ पर सही साबित हुई। इसके बाद अगर हम सिग्निफिकेंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर सिग्निफिकेंस क्या है, ओके, यहाँ पर सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस की बात करते हैं। अमेरिका एक पहला मॉडर्न रिवॉल्यूशन निकला जिसने इंस्पायर किया, ठीक है, अगेंस्ट डेस्पोटिक रेजीम। मतलब कि डेस्पोटिक रेजीम के अंदर पहली बार किसी ने यहाँ पर रिवोल्ट किया था और जीत भी हासिल की थी। ओके, इसीलिए यहाँ पर अमेरिका को basically mother of all revolution कहते हैं, क्योंकि जब अमेरिका में रिवॉल्यूशन हुआ 1776 में रिवॉल्यूशन जब स्टार्ट हुआ तो इसके बाद आप देखेंगे कई जगहों पर रिवॉल्यूशन इसी से लेकर इंस्पायर हुए, जैसे कि आपको फ्रांस रिवॉल्यूशन हुआ, Irish revolution, revolution Latin America, Spanish, European revolution, ये सारे कहीं ना कहीं, अ, अमेरिका की रिवॉल्यूशन से इंस्पायर हुए थे।
अमेरिका में पहली डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट यहाँ पर सेटअप हुई। हालांकि ये कंप्लीटली डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं थी, लेकिन यहाँ पर पहली डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट यहाँ पर सेटअप हुई। साथ ही साथ यहाँ पर पहला रिटन कॉन्स्टिट्यूशन हमें देखने को मिलता है। और इसके बाद यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्म अमेरिका ने किया पूरे वर्ल्ड को अपने जो आइडियाज से, जैसे कि liberty, equality, fraternity, rule of law, constitutionalism, इस टाइप की जो नए नए आइडियाज अमेरिका ने पूरी दुनिया में प्रचलित किया, आप देखते हैं कि कहीं ना कहीं इससे कई सारी कंट्रीज में यहाँ पर कहीं ना कहीं रिवॉल्यूशन हुआ। तो आप ये सारे सिग्निफिकेंस यहाँ पर डाल सकते हैं, अमेरिका के रिवॉल्यूशन का क्या सिग्निफिकेंस रहा। गाइस ये आपका कंप्लीट होता है यहाँ पर American Revolution. ओके, यहाँ पर इस American Revolution कंप्लीट होता है। And guys thank you so much. अगर वीडियो पसंद आती है तो गाइस लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इसी तरीके से वीडियोस को देखने के लिए। And thank you so much.